हेलो class 10th की मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, Education Coaching के नए वीडियो लेक्चर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, आपको बता दें कि आप आज इस वीडियो में आपको मैं पढ़ाने वाला हूँ एक stanza based questions. Stanza based questions का मतलब होता है बाबू, आपके पेपर में एक कोई स्टैंजा आएगा, मतलब चार या छः लाइन की कोई पोएम आएगी और उसी पोएम से आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो देखते हैं कि वह किस तरह से क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाला है। क्योंकि समस्या ये होती है ना कि बहुत ही विद्यार्थी ये समझ नहीं पाते हैं कि पेपर में क्या, पेपर क्या कहना चाहता है, क्वेश्चन क्या हमसे पूछा जा रहा है। अगर वो समझेंगे तभी तो उसका आंसर देंगे, वो समझ नहीं पाते हैं। तो चलिए आपको समझाते हैं कि पहला क्वेश्चन आपको इस तरह से कैसे पूछेगा पेपर में। पहले इस आप इस लाइन को ध्यान से पढ़ेंगे आप। करें कि रीड द फॉलोइंग स्टैंजाज, जो स्टैंजा दिया गया उस स्टैंजा को आप ध्यान से पढ़िए। And answer the questions based on them, और इस पैसेज के ऊपर जो दिया गया है क्वेश्चन, उस क्वेश्चन का आंसर करिए। तो चलिए पहले हम लोग इस पैसेज को ही पढ़ लेते हैं, जो स्टैंजा दिया है पहले हम लोग इस स्टैंजा को ही पढ़ लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे उसके क्वेश्चन और आंसर की तरफ। I think, ध्यान दीजिए, वाल्ट विटमैन कहते हैं कि I think I could turn and live. Walt Whitman कहते हैं कि मैं सोचता हूँ कि मुझे अब मुड़ जाना चाहिए, मानव जाति की तरफ से मुझे अब मुड़ जाना चाहिए। एंड लिव विद एनिमल्स, और मुझे अब जानवरों के साथ रहना चाहिए। They are, वे होते हैं, सो प्लेसिड, बहुत ही संयमी होते हैं। जो जानवर होते हैं वो बहुत ही संयमी होते हैं। एंड सेल्फ कंटेंटेड, कंटेंड, और बहुत ही शांत होते हैं, बहुत ही शांत और बहुत ही संयमी होते हैं। चलिए अगली लाइन है, I stand and look at them long and long. I stand, Walt Whitman कहते हैं कि मैं खड़ा होता हूँ, एंड लुक, और देखता रहता हूँ, at them a long and long, मैं खड़ा होकर के बहुत लंबे समय तक, बहुत अधिक समय तक उन्हें देखता ही रहता हूँ, देखता ही रहता हूँ। किन्हें? जानवरों को। चलिए अब देखते हैं इस स्टैंजा से कितने क्वेश्चन बनते हैं और किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा। वीडियो समझ में आ रहा है तो धकाधक एकदम लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिए। और हाँ, एक मेन बात, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी टनटना दीजिए ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिले। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। इस स्टैंजा का पहला क्वेश्चन कह रहा है बाबू, the poet thinks to live with his friends, true और फॉल्स। कह रहा है कि जो पोएट है ना, जो कवि है ना, वो है इस कविता में कहता है कवि अपने दोस्तों के साथ रहना चाहता था। यह कथन सत्य है कि असत्य है? कह रहा है कि यस, आंसर यहाँ पे देखिए इसका है।
यस ट्रू है ये। The poet thinks to live with his friends, friends का मतलब एनिमल्स, वह एनिमल्स को इस पोएम में फ्रेंड्स बताया है, तो ये क्वेश्चन क्या है, सही है। Yes true, the poet thinks to live with his friends. देखिए मैं आपको यहाँ पर इसका आंसर नहीं बताने आया हूँ, इसका आंसर तो आपको पता ही है, मैं आपको तरीका बताने आया हूँ कि हाँ आप इस क्वेश्चन के आंसर को किस तरीके से लिखिएगा। ओके, चलिए question number second, question number second आपके सामने ये देखिए आ गया, तनतनाता हुआ आ गया। आप इसको थोड़ा अच्छे से ध्यान दे के ध्यान देंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा इसमें। देखिए क्वेश्चन है, who is the poet of the poem Animals. Animals नामक कविता का कवि कौन है, कौन है इसका नाम आप लोग जल्दी से बताएंगे हमें कमेंट बॉक्स में, तब तक मैं आपको बता रहा हूँ। Walt Whitman is the poet of the poem Animals. इस कविता का वाल्ट, इस कविता जो एनिमल्स नामक कविता है, इस कविता का कवि वाल्ट विटमैन है। चलिए अब देखते हैं question number third. Question number third आ गया, देखिए तमतमाता हुआ क्या कह रहा है, the poet thinks to live with, लेखक रहना चाहता था किसके साथ, यहाँ पर क्या फिलअप होगा, animals. The poet thinks to live with animals, क्या हो जाएगा, the poet thinks with to live animals, यही ना। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, एक स्टेंजा से चार ही क्वेश्चन पूछेगा। चौथा क्वेश्चन है इस स्टेंजा का और इसके बाद ये स्टेंजा यहाँ से छुट्टी ले लेगा। चलिए इसका जो क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन क्या है, the animals appear to the poet, जानवर कवि को लगते हैं किसके समान लगते हैं, एकदम शांत के समान। कैसे लगते हैं, शांत लगते हैं। इसका आंसर क्या है, काम, काम, शांत। ओके, चलिए उम्मीद है कि आपको पहला पैराग्राफ समझ में आ गया होगा। अगर पहला पैरा समझ में आ गया तो एक बार मुझे भी कमेंट कर दीजिए, वीडियो को थम्स अप कर दीजिए कि हाँ सर समझ में आ रहा है। अगर समझ में नहीं आ रहा तो क्या समझ में नहीं आ रहा है, क्या उसका वीक पॉइंट है वो भी हमें बताएं आप, मैं उसको भी समझाने का पूरा प्रयास करूँगा। चलिए अब अब हम लोग देखते हैं स्टेंजा नंबर सेकंड को। ओके, अब हम लोग देखेंगे स्टेंजा नंबर सेकंड। चलिए ये देखिए आपके सामने आपका दूसरा स्टेंजा बन करके तैयार है, बस इसको गपा गप घोट जाना है। चलिए इसका देखते हैं, they do not sweat and whine about their condition. कभी कहता है कि पशु जो होते हैं ना वो मनुष्यों से अधिक अच्छा जीवन जीते हैं, अच्छा जीवन जीते, वे अपनी हालात के बारे में कभी चिंतित नहीं होते हैं, वे अपनी हालात के बारे में कभी भी चिंतित नहीं होते हैं। क्या करें, कभी भी चिंतित नहीं होते हैं, दियर कंडीशन वाइम। ओके, और आगे क्या है, तथा रोती हुई आवाज़ में शिकायत भी नहीं करते हैं, अपनी कंडीशन पर वो रोती हुई आवाज़ में शिकायत भी नहीं करते हैं। चलिए अगला पैराग्राफ क्या कहता है, they do not Lay awake in the dark and weep for their sins. करा कि वे शिकायत भी नहीं करते हैं रोती हुई आवाज़ में, और वे अंधेरे में जागते हुए नहीं रहते हैं। मतलब जैसे हम और आप हैं मानव प्राणी है जो अंधकार, जो क्या करें, जागते हुए अंधेरे में, वे अंधेरे में जागते हुए नहीं पड़े रहते हैं। मतलब हम लोग अंधकार में भी रहते हैं, उजाले में रहते हैं। उजाले का मतलब ये उजियार नहीं जी, अज्ञानता। वो लोग अज्ञानता है, अज्ञानता जानते हुए भी अज्ञानी नहीं बने रहते हैं। जैसे हम लोग, कुछ लोग होते हैं जानते हैं कि हाँ हम गलती कर रहे हैं, लेकिन फिर भी वो गलतियाँ कर देते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं जानवरों में है, जानवर जैसे भी हैं वो अपने आप में ठीक ठाक हैं, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखते हैं। उसके बाद क्या है अगली line, they do not make me sick discussing their duty to God. सबसे अच्छी बात है, तथा वे अपने पापों के लिए नहीं रोते हैं, वे ईश्वर के प्रति अपने कर्तव्यों के बारे में गंभीर विचार विमर्श भी दूसरों से करके उन्हें परेशान नहीं करते हैं, उन्हें बोर नहीं करते हैं, उन्हें उबाते नहीं हैं। कंफर्म है इतना? चलिए अब इसका क्वेश्चन चेक करते हैं कि इससे कितने क्वेश्चन पैदा होते हैं। इसका पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने। पहला क्वेश्चन है, animals do not line in a better way than human being. कह रहा कि ये जो लाइन है ना, ये लाइन सही है या गलत? जानवर जो है मनुष्य के तुलना में अच्छे से नहीं रहते हैं। जो जानवर हैं वो मनुष्य की तुलना में अच्छे नहीं होते हैं, मतलब जानवर से अच्छे मनुष्य होते हैं। इस कविता में बताया गया है ऐसा कुछ। इसका आंसर क्या है? ट्रू, अच्छे से नहीं रहते। Animals do not line in a better way than human being. कह रहा है कि सत्य है कि मनुष्य के तुलना में अच्छे से नहीं रहते हैं। सत्य है कि जानवर मनुष्य के तुलना में अच्छे से नहीं रहते हैं। चलिए अगला question, question number second. Question number second क्या कहता है? Do animals lay away at night. क्या जानवर रात में जागते हुए सोते हैं? इसका आंसर नो, नहीं। Animals do not lie away at night, नहीं, जानवर रात में जागते हुए बिल्कुल भी नहीं सोते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर तीसरा आपके सामने। Animals do not for their sins. करा क्या जानवर अपने पाप पर रोते हैं? Animals do not weep for their sins, नहीं, कभी भी नहीं, जानवर अपने पाप के लिए कभी रोते नहीं हैं। Question number four, question number four, The poet of the poem is, इस कविता का कवि कौन है? The poet of the poem is Walt Whitman. दो नंबर बन के तैयार रहेगा आपका। ओके, आपका दो स्टैंजा, दो दो स्टैंजा इस पोएम का खत्म हो गया। मुझे उम्मीद है कि आपको सब कुछ अच्छे से भी समझ में आया होगा। ठीक है, समझ में ना आ रहा हो तो आप बताएंगे। और इसी के साथ हम चलते हैं तीसरे पैरा की तरफ। हम लोग आ गए तीसरे पैरा की तरफ। चलिए देखते हैं तीसरा पैराग्राफ। आपका तीसरा स्टैंजा क्या कहता है? Not one is dissatisfied, not one is demented with the mania of owning things. कह रहा कि not one, कोई भी अपने जीवन से संतुष्ट नहीं होता है, ना ही कोई चीजों के स्वामी बनने के लिए उसके विषय में पागल होता है। ओके, आगे देखिए, not one kneels to another nor to his kind that lived thousand of years ago. और कोई भी जानवर जानवर के सामने घुटने भी नहीं टेकता, ना ही कोई जानवर हजारों वर्ष पहले जीवित रहने वाले अपने किस्म के, अपने प्रजाति के, अपने पूर्वजों के सामने घुटने टेकता है। Not one is respectable, कोई सम्माननीय नहीं है, और है अनहैप्पी, और ना ही कोई दुखी है, ओवर the whole earth, पूरी पृथ्वी पर, पूरे संसार में कोई भी बहुत बड़ा नहीं है, बहुत सम्माननीय है, कोई दुखी नहीं, अर्थात सभी लोगों में कोई भेदभाव नहीं है। इस स्टैंजा का क्वेश्चन भी मैं चेक करता हूं आपके सामने। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने देखिए, इसको ध्यान से देखेंगे आप। Animals are free from the mania of owning things, करे कि जानवर सभी चीज को एकत्रित करने की आदत से मुक्त होते हैं, ये कथन सत्य है कि असत्य है? करे कि yes true, animals are free from the mania of owning things. जो ये जानवर होते हैं ना, ये सभी प्रकार की चीज़ों को अपना बनाने के लालच से पूरी तरह से मुक्त होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, animals are not satisfied, dissatisfied. Animals are not satisfied, क्या होगा? Animals are not satisfied. Question number third, not one of the animals is respectable और ओवर the whole earth. यहाँ पर क्या होगा, आपको इस पैसेज को देख करके, तो यहाँ जो स्टैंजा दिया गया है, स्टैंजा को देख करके आप इसका आंसर फट से बताएंगे, अनहैप्पी होगा। क्या होगा? अनहैप्पी होगा। जो लाइन दी गई है ना, इस लाइन के बीच में अनहैप्पी एक वर्ड है, उसको वहां से रिमूव कर दिया है। चलिए इसका आंसर हो गया आपका। अब question number fourth and last question of this stanza.
In the poem the word one refers to, कविता में एक संबंधित है से, किससे? एनिमल से। किससे? एनिमल से संबंधित है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर भी खत्म। अब देखते हैं अगला पैराग्राफ, अगला स्टैंजा हमारा लास्ट स्टैंजा इस पोएम का। इस पोएम का हमारा यही लास्ट स्टैंजा है, चार लाइन का है, चार नहीं पांच लाइन का है ये। चलिए इसको भी फटाफट हम लोग खा जाते हैं। So they have their relations to me and I accept them. करा कि पशु मनुष्यों के प्रति अपना प्रेम दिखाता है, एंड I accept them, और हम मनुष्य जाति के लोग उनके प्रेम को स्वीकार भी करते हैं। They bring me tokens of myself, वे मतलब पशु मनुष्यों के प्रति उनके प्रेम का टोकन का मतलब होता है उपहार, उपहार ले आते हैं। आगे देखिए, दे इनवाइस क्या है, they evince them plainly in their possession, I wonder where they get those tokens. करा कि वे जो जानवर है ना, वो जानवर पशु साधारण रूप से अपने गुण को उसके सामने मतलब मनुष्यों के सामने दिखाते हैं। वह बहुत उत्सुकतापूर्वक सोचता है कि उन्हें वे उपहार कहाँ से मिलते हैं। ओके, आगे देखिए, I wonder का मतलब मुझे आश्चर्य होता है कि where they get those tokens, वे इस उपहार को, वे इस प्रेम को कहाँ से पाते हैं। जानवर के बारे में बता रहा है। चलिए अब इसका भी क्वेश्चन आंसर चेक करते हैं, धड़ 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 धड़। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, इसको देखिए तो पहले ध्यान से। Do the animals show their relation to the poet, क्या जानवर अपना संबंध कवि से दिखाता है? यस, हाँ। The animals show their relation to the poet, हाँ जो जानवर है वो अपना संबंध कवि के साथ दिखाता है। सही है क्वेश्चन। अब दूसरा क्वेश्चन जल्दी से देखेंगे हम लोग। दूसरा क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। Who show the token of humanity, मानवता का टोकन या प्रतीक कौन दिखाता है? आंसर है human shows show the token of humanity, मानवता का टोकन या मानवता का प्रतीक जानवर दिखाता है। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने कहता है कि who are they, वे कौन है in the first line of stanza, पद के पंक्ति, प्रथम पंक्ति में दे शब्द किसके लिए आया है? तो आंसर इसका है animals are they in the first line of stanza. इस स्टेंजा के इस पद के पहली लाइन में जो दे शब्द है वो एनिमल्स के लिए प्रयुक्त हुआ है।
इस स्टेंजा का आपका चौथा और ही लास्ट क्वेश्चन है, चौथा और ही लास्ट क्वेश्चन। देखिए ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को आप। Humans being have lost the humanity of, कह रहा कि मानव जाति ने, मनुष्यों ने खो दिया है। क्या खो दिया है? Human beings have lost the qualities of humanity. मनुष्यों ने मनुष्यों का गुण खो दिया है, मतलब मानवता का गुण खो दिया है। चलिए, उम्मीद है कि आपको यह यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।